स्टॉक मार्केट के अंदर एक नया SME IPO आ रहा है जो कि 15 जून से 20 जून के बीच में खुला हुआ रहेगा। इसका जो प्राइस रखा गया है आईपीओ का वो हंड्रेड रुपीज़ रखा गया है और लॉट साइज रखा गया है बारह सौ शेयर्स का रखा गया है। सो टोटल आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये की जरूरत पड़ने वाली है। टोटल स्टॉक मार्केट के अंदर पचास लाख शेयर्स, पचास लाख चौंतीस हज़ार शेयर स्टॉक मार्केट में जारी करेगी इस आईपीओ के थ्रू कंपनी और टोटल पचास करोड़ रुपए उठाने की कोशिश करेगी। अब ये कंपनी क्या करती है, ये कंपनी का नाम है cell point limited IPO, cell point limited और इसी कंपनी का ये आईपीओ है। सो ये कंपनी करती क्या है, ये रिटेल स्टोर्स चलाती है, मतलब दुकान चलाती है जिसके अंदर ये अलग अलग कंपनियों से इसने टाई अप कर रखा है उनका माल बेचने के लिए। तो ये मोबाइल फ़ोन्स और उनकी एक्सेसरीज भी बेचती है और साथ में टीवी, उनके टीवीज़ भी बेचती है अलग अलग ब्रांड्स के, और आगे आने वाले टाइम में और भी इलेक्ट्रॉनिक ब्रांड्स के साथ में ये टाई अप करके अपने स्टोर से माल बेचेगी। आज के दिन इसके टोटल 75 stores हैं, जिनमें से 2 स्टोर्स इसके खुद के हैं, बाकी 73 stores ये इसने लीज पर ले रखे हैं, मतलब किराए पर ले रखे हैं। अब ये कंपनी जो अगर 50 करोड़ रुपए मार्केट से उठा रही है तो ये किस काम में लेगी, तो ये और ज़्यादा रिटेल स्टोर्स खोलने के अंदर काम में लेगी। और जो इसने ऑलरेडी उधारी ले रखी है स्टॉक मार्केट से, मतलब मार्केट से जो इसने उधारी ले रखी है बैंक से या फिर किसी और से, तो उनको उधारी को चुकाने की कोशिश करेगी और बाकी छोटे मोटे एक्सपेंसेस जो कंपनी के होते रहते हैं उनको ये इन पैसों से कंप्लीट करेगी। फाइनली हम थोड़ा सा पी और पीबी रेशियो जो कंपनी का है उसको दूसरी जो कॉम्पिटिटर्स हैं मार्केट के अंदर उनके साथ में कंपेयर करके देख लें ताकि थोड़ी सी हमें आइडिया हो जाए कंपनी का। तो यहाँ पर अगर हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं तो कंपनी की थोड़ी सी चालाकी हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है जो कि आईपीओ लेके आई है इसकी। इसने जो एक साल पहले का जो डेटा था, बोनस जारी करने से पहले का जो डेटा था, वो डेटा के बेसिस के ऊपर कंपेयर करके दिखाया है दूसरी कंपनी के साथ में। और अब यहाँ पर अगर प्रेजेंट डेटा के बेसिस के ऊपर अगर हम बात करते हैं तो ये जो CELL POINT है इसका जो पी रेशियो है यहाँ पर इसने सेवन दिखा रखा है, बट एक्चुअली प्रेजेंट जो अर्निंग्स है उसके हिसाब से थ्री है। तो इसने क्यों अपना डेटा का बैंड बजाय समझ में नहीं आ रहा। तो इसका कितना है, थ्री है, और इनका जो है थर्टी सेवन है, एक का थ्री है और एक का एट है। तो यहाँ पर पी रेशियो तो बहुत अच्छा है इस कंपनी का जो कि आईपीओ ला रही है। दूसरा अगर हम दूसरी चीज़ देखते हैं PB ratio, price to book value ratio, तो यहाँ पर इसने मैनिपुलेट करने की कोशिश की है। ये एक साल पहले का मतलब मार्च 2022 का डेटा के बेसिस के ऊपर इसने बोला है कि हमारा पीबी रेशियो जीरो पॉइंट्स में है, और पॉइंट्स में जो पीबी रेशियो होता है बहुत अच्छा माना जाता है, बट एक्चुअली इसका जो पीबी रेशियो है रिसेंट रिजल्ट डेटा के अकॉर्डिंग वो सेवन के आसपास में है, मतलब सात गुना ऊपर वैल्यूएशन के ऊपर कंपनी अपना आईपीओ लेके आई है। और इस डेटा के अकॉर्डिंग कंपनी जो है अपनी जो वैल्यूएशन है उसके उसके भी नीचे आईपीओ लेके आ रही है। तो ये कहने की बात यहाँ पर ये होगी मैनिपुलेशन के अंदर कि हमारे जो फ्लैट का मार्केट रेट है वो पचास लाख का है, बट हम आपको चालीस लाख रुपए में दे रहे हैं। But actually at present data के अकॉर्डिंग ये जो कंपनी लेके आई है वो मार्केट में जो भाव चल रहा है वो दस लाख का चल रहा है और ये कंपनी सात सत्तर लाख का बेच रही है रियलिटी में। तो यहाँ पर एक क्लियरली इसका कंपनी का जो है मोटिव नजर आता है और ये अच्छा मोटिव नहीं है, बट रिसेंट रिजल्ट डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ पर पीबी रेशियो जो है सेवन है। और अगर दूसरी कंपनीज के साथ में हम पीबी रेशियो कंपेयर करके देखते हैं यहाँ पर, तो इसका जो पीबी रेशियो है वो तकरीबन चार के आसपास में है, इसका पॉइंट्स में है, और इसका अगेन चार से पाँच के आसपास में है। तो यहाँ पर पीबी रेशियो बहुत हाई है कंपनी का और जो कॉम्पिटिटर्स के बेसिस कंपैरिजन में, बट यहाँ पर पी रेशियो बहुत अच्छा है, सो ये पीबी रेशियो इतना हाई देख चल सक, मतलब हम चला सकते हैं इसको। दूसरी चीज़ यहाँ पे नोटिस करने वाली बात ये और है कि कंपनी का आईपीओ आने के बाद में कंपनी क्या बोल रही है कि मैं अपना जो उधारी है उसको चुका दूंगी, तो मेरा पी जो पीबी रेशियो है उसके सुधरने की उम्मीद है वो दो के ऊपर आ जाएगा, यहाँ पर टू पर आ जाएगा, टू के ऊपर। तो टू का पीबी रेशियो यहाँ पर दो जो और कंपनियां हैं जैसे भाटिया होगी इसका चार है, दूसरी जो जय जलराम है इसका भी चार के आसपास में है, तो दो का पीबी रेशियो अगेन अच्छा माना जाता है। सो फाइनली यही एडवाइस रहेगा कि कंपनी के आईपीओ के अंदर हम अप्लाई कर सकते हैं और अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं, अगर मिलता है तो हमें चांदी देखने को मिल सकती है अच्छी खासी। See you tomorrow with new information.